Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं IRFC शेयर्स के बारे में, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज गाइस, जिनके लिए भी ये चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे बात करें IRFC शेयर तो राइट नाउ 147.35 रुपीज पे ट्रेड कर रही है। गिरावट, उतार चढ़ाव बहुत सारी चीज़ होते हुए दिखी है मार्केट में, बट IRFC में क्या होते हुए दिखा है इसको अच्छे से जानते हैं। देख सकते हैं 5 डेज में सिर्फ उतार चढ़ाव मेंटेन की हुई है एंड ऐसा नहीं अच्छे लेवल पे मेंटेन की हुई है, मतलब पाँच से पाँच परसेंट तक का तो फ्लो देखने ही को मिल रहा है। बट यहाँ पे देख सकते हैं 1 मंथ में एक अच्छी तेजी देखने को मिली थी, शेयर जो एक सौ बीस रुपये पे थी वो अच्छा जंप दिखा दी है। तो इस सिचुएशन में हम लोग कहाँ किस पॉइंट पे ट्रेड करें एंड कहाँ कहाँ फोकस बना सकते हैं, तो ये सारी चीज़ के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। बट आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पे बात करें IRFC की जो डिलीवरी हो रही है वो डिलीवरी अभी भी मतलब उतने दिन से जो अगर हिस्ट्री उठाए तो डिलीवरी कुछ खास लेवल पे होते हुए नहीं दिख रही है। यहाँ पे भी मैं आप लोग को दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पे जो इसकी पुरानी टाइम जो यहाँ पे डिलीवरी थी, यहाँ पे देख सकते हैं इस टाइम में एक अच्छा लेवल मेंटेन करते हुए दिखा, ठीक 1 ईयर में एक अच्छा लेवल मेंटेन करते हुए दिखा, फिर कोई डिलीवरी की लेवल नहीं, लेवल्स नहीं बनी। फिर यहाँ पे भी, यहाँ पे जब से अच्छा लेवल्स मेंटेन करते हुए देखा अच्छी मूव रही मार्केट में, एक अच्छा लेवल यहाँ पे भी मेंटेन करता है, फिर उसके बाद कोई खास डिलीवरी बिल्कुल नहीं होते हुए दिख रहा है। मतलब गिरावट एक अलग लेवल पे बन सकती है आपको जल्दी ही मार्केट में, जल्दी ही चांसेस है, ऐसा नहीं कि मतलब जल्दी चांसेस नहीं है, जल्दी चांसेस है कि गिरावट बनते हुए दिखेगी। बट कौन-कौन सा लेवल्स हमें याद रखना है, तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ 3 मंथ्स के चार्ट पैटर्न पे, क्योंकि यही एक 3 मंथ्स का चार्ट पैटर्न है जो हमें क्लियर डिफाइन करेगा। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो शेयर भाग के, भाग तक, भाग के कितने तक चली गई थी, 190 प्लस थी, ओके 196 चली गई थी। फिर जो यहाँ पे डाउनफॉल हुआ, जो क्रैश आया, क्रैशेज आया मार्केट में, फिर ये इस लेवल पे आते हुए दिखी, then again move again jump, okay, but ये लगातार डाउन ट्रेंड को मेंटेन करते हुए दिखा है, ठीक। यहाँ पे आप देखो तो लास्ट टाइम जो डाउन ट्रेंड मेंटेन हुआ, फिर ये इस, इस लेवल पे आते हुए दिखा और फिर उसके बाद फिर से एक डाउन ट्रेंड मेंटेन करते हुए दिखी, ठीक। अब डाउन ट्रेंड मेंटेन करते हुए दिखी तो अब, अब का सपोर्ट क्या रह सकता है, देखिए मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, 120 का एरिया इसका बहुत स्ट्रांग सपोर्ट है। बट बेस्ट थिंग मुझे क्या लगा पता है, ये जो मेंटेन किया, जस्ट वेट, ये क्या हो गया, हाँ ये जो मेंटेन किया इस बार, ये जो डाउन ट्रेंड मेंटेन किया, उसके बाद जो जंप मिला, ठीक, जंप मिलने के बाद फिर से ये सेम पैटर्न क्रिएट कर रहा था, फिर से सेम पैटर्न देख सकते हैं, ये डाउन ट्रेंड का ही पैटर्न क्रिएट कर रहा था, ओके, बट फिर से अगेन जंप, ये थोड़ा अनएक्सपेक्टेड था, ठीक, इसीलिए इस पैटर्न को, इस पैटर्न को समझना, टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम लोग क्या कर सकते हैं, तो मैं आप लोग, आप लोग को क्लियर बता देता हूँ, आप लोग का क्लियर रेसिस्टेंस एरिया कहाँ पे बनता है। तो आप लोग का क्लियर रेसिस्टेंस एरिया कुछ इस एरिया पे बनता है, 157 तक के एरिया में बनेगा आप लोग का रेसिस्टेंस एरिया, 157 से लेकर 162 तक, ओके, 162, 65 तक रखो, ठीक, ये आपका रेसिस्टेंस एरिया रहेगा। एंड यहाँ से जो डाउन ट्रेंड मेंटेन कर सकती है, डाउन ट्रेंड का आपका सपोर्ट रहेगा 120, क्लीन एंड क्लियर मैं बोल रहा हूँ 120 तक सपोर्ट रहेगा। एंड डिलीवरी कोई खास नहीं होते हुए दिख रही है। तो ये वही है, मतलब ये वही तेजी आपको देखने को मिलेगी जो ऐसे ही हवे वाली तेजी है, जो बोलते हैं ना एक स्ट्रेंथिंग, स्ट्रेंथ वाली चीज नहीं बनते हुए दिखेगी। तो स्ट्रेंथ वाली चीज होती है कि एक बार बन जाती है तो खड़ी रहती है, बट वो नहीं होगा अभी। तो यहाँ पे इसमें करेक्शन होगा, अभी और करेक्शन बाकी है। बट अब जैसे ही इलेक्शन खत्म होगी तो जो सेकंड, सेकंड बजट आने वाला है, हाँ राइट, आपने सही सुना, सेकंड बजट। तो इस बार इंटरमिंग बजट आया था पहला, फिर उसके बाद अभी सेकंड बजट आने वाला है। तो सेकंड बजट में एक बहुत भयंकर तेजी हो सकती है, ठीक, भयंकर तेजी हो सकती है आईआरसीटीसी के लिए, बट आईआरएफसी के लिए थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। मतलब करेक्शन अगर हम लोग को पहले दिख गया तो यहाँ पे भी तेजी देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ आपको ध्यान रखनी है वाइल ट्रेडिंग इन आईआरएफसी, ठीक। एंड इवन मैं आप लोग को बताता था आईआरएफसी की जो भी सब बोल रहे थे कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की बात है, तो बुक वैल्यू इसकी थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन है, ठीक। आप उस टाइम भी परचेज कर सकते थे, बहुत कोई ने ये अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया। इनफैक्ट मैंने मिस नहीं किया, मुझे मिल के मैंने, मैंने डिलीवरी मतलब सेल कर दिया, मतलब मुझे भी एक अच्छी पॉइंट पे मिल गई थी। बट यहाँ पे बहुत कोई ने एक बहुत हाई रेट पे परचेज किया, तो हाई रेट पे परचेज किया तो गाइज आप लोग केयरफुल रहना। यहाँ पे एक चीज़ अच्छी क्या है कि सेल्स के साइड कमी नहीं है, रेलवे में जितनी प्रोजेक्ट एक्सेस होगी तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए आईआरएफसी का फ्रॉम रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जितनी प्रोजेक्ट एक्सेस होगी उतना ही ज़्यादा यहाँ पे सेल्स बनते हुए दिखेगा, क्योंकि फाइनेंसिंग का पार्ट कौन कर रहा है, आईआरएफसी कर रहा है। तो यहाँ पे फ्यूचर के टर्म में तो एक अच्छा ग्रोथ है, ऐसा नहीं है फ्यूचर के टर्म में ग्रोथ नहीं है। ये जो अचानक से जो इतनी तेजी बनी ना, वो कहीं ना कहीं सही नहीं था, जिसके चलते अब अभी शेयर डेड पड़ा हुआ है, लगभग लगभग बोले तो डेड ही पड़ा हुआ है मार्केट के अकॉर्डिंग, क्योंकि जिस लेवल पे तेजी बनाई उसके अकॉर्डिंग तो डेड है। एंड यहीं पे अगर बात करें जो नेट प्रॉफिट सब बनते हुए दिखा है, एक नेक्स्ट लेवल पे नेट प्रॉफिट सब बनते हुए दिख रहा है। तो यहाँ पे ऑल ओवर जो आपको ये प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग एक अच्छा खासा हाथ में आते हुए दिख रहा है अमाउंट सिक्स थाउ-, सिक्स थाउजेंड थर्टी एट का इस बार चांसेस हो सकता है कि आते हुए दिखे। तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में तो हम लोग खुद बात करेंगे अच्छे तरीके से। एंड बैलेंस शीट में भी आप फोकस कर सकते हो कि बैलेंस शीट में रिजर्व अच्छी खासी मेंटेन की हुई है, बोरोइंग्स रहेगी ऑफकोर्स, यहाँ पे फाइनेंस से रिलेटेड है, मतलब रेलवे के ही फाइनेंस से रिलेटेड है, तो बोरोइंग्स अच्छी खासी रहेगी। तो यहाँ पे रिजर्व मेंटेन है अच्छी खासी, मतलब सब, सब एक बेस्ट लेवल पे मेंटेन करते हुए दिखे हैं। एंड प्रोजेक्ट एक्सेस भी, मतलब जो प्रोजेक्ट है इनके हाथ में अच्छा खासा प्रोजेक्ट भी आते हुए दिखता है, ऐसा नहीं है कि नहीं आते हुए दिखे, क्योंकि मोनोपोली कंपनी है यार, थोड़ा तो लॉजिकल है। तो यहाँ पे और ये चीज़ सबसे बड़ी दिक्कत है कि यहाँ पे जो मैनेजमेंट के साइड देखें तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़, ऐसा नहीं कि और सारी मतलब गवर्नमेंट की ऑलमोस्ट बहुत सारी कंपनी में यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है। ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ देख सकते हैं इस बार 28.584 का मेंटेन करते हुए दिखा, वो भी माइनस में। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ जिन लोगों को नहीं पता, क्योंकि कल एक कमेंट आया था कि उनको ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के बारे में नहीं पता, what is operating activities. Sir जो एक्टिविटीज़ डेली वेजेस में होती है कंपनी, उस एक कंपनी में तो वो सारी जो कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो होती है तो वो उसको एक कैश फ्लो बोलते हैं सबसे पहले। एंड जो मैनेजमेंट से रिलेटेड होती है, चाहे आज के दिन सब्जी आया, चाहे आज के दिन सब्जी गया, मतलब जस्ट एज एग्जांपल मैं सब्जी का ले रहा हूँ, चाहे कोई चीज़, कोई भी मटेरियल आया या सेल्स हुई तो आपकी वो इनफ्लो हो गई, जो चीज़ बाहर गई वो आउटफ्लो हो गई। तो इसलिए ये चीज़ पे हम लोग सबसे ज़्यादा फोकस रखते हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ पे, उससे हमें पता चलता है कंपनी की पोटेंशियल किस लेवल पे है। तो यहाँ पे रिसीवेबल्स बहुत अच्छी खासी है, पेबल्स भी रहती है, तो पेबल्स देख सकते हैं कम है यहाँ पे। उसी के अकॉर्डिंग फिर लोन्स इन एडवांस, ये सारी चीज़ बहुत सारी वर्किंग कैपिटल सबके साइड भी आप देख सकते हो कि किस तरीके से मेंटेन करते हुए दिखी है। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ अच्छा नहीं होता है कि ज़्यादा माइनस में मेंटेन करते हुए दिखे। ओके, अभी के लिए तो इतना ही गाइस, बट चैनल सब्सक्राइब कर लो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लो for my latest update. And आप लोगों को एक और चीज़ दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पे फॉरेन Investment कुछ उस लेवल तक भी नहीं बढ़ते हुए दिखी है, तो आप लोग थोड़ा सा अपना हाथ पैर संभाल के ही इसमें इन्वेस्ट करने का प्लान करना। एंड जो लोग प्लान कर ही रहे हो तो बता तो दिया ही हूँ किस किस लेवल पे आपको ध्यान रखना है। Thank you, have a nice day, please subscribe this channel. And याद है ना, this video is just for educational purpose, तो अगर इन्वेस्ट करने का प्लान करें तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लेना, कर लेना एंड खुद से भी एनालाइज कर लेना। Thank you, have a nice day. And अभी के लिए तो इतना ही गाइज। अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट कर लो। And last most important thing, अगर आप लोगों को कोई शेयर पे पर्टिकुलर वीडियो भी चाहिए तो आप उसके लिए भी कमेंट कर सकते हो।